प्रत्याशी के ऐलान के बाद पहली बार kanpur में बैठक लेने पहुँचे प्रभारी और प्रदेश उपाध्यक्ष पंकज सिंह ने भीषण गर्मी को देखते हुए मतदाताओं को घर से निकलने पर जोर दिया। भाजपा प्रत्याशी रमेश अवस्थी के चुनाव कार्यालय में पार्षदों के साथ बैठक करते हुए मई के महीने में जबरदस्त गर्मी रहेगी, उन्होंने ऐसा कहा। उन्होंने कहा कि ऐसे में हर बूथ को इस तरह से मजबूत करना है जिससे कि मतदाता अपने घरों से निकलकर वोट डालने पहुँचे। हालाँकि उनकी इस बैठक में पार्टी के कई पार्षद नदारद दिखे। ये तो नगर निगम सदन में भाजपा पार्षदों की संख्या बढ़कर चौरासी तक पहुँच गई है, लेकिन इस बैठक में तकरीबन 35 पार्षद नहीं पहुँचे। इस बीच महापौर प्रमिला पांडे भी भाजपा पार्षदों की पूरी संख्या बता नहीं पाई। बाद में महापौर ने सिर्फ इतना ही कहा कि पार्षदों की संख्या 80 से ज्यादा है। इन सबके बीच प्रभारी पंकज सिंह ने पार्षदों को अभी से चुनाव प्रचार में जुटने को कहा। बैठक में जिलाध्यक्ष उत्तर दीपू पांडे, दक्षिण जिलाध्यक्ष शिवराम सिंह, प्रत्याशी रमेश अवस्थी भी मौजूद रहे।
जो तेरह मई को लोकसभा चुनाव हो रहा है उसकी जस्ता आज पहली बैठक उनकी सभासदों के साथ हुई है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि तेरह मई को गर्मी का बेहद असर रहने वाला है और इस गर्मी का असर हमारे चुनाव पे कम से कम पड़े, हम प्रत्येक मतदाता तक पहुँच जाएँ और अधिक से अधिक मतदान करा सकें, इसी योजना को लेकर अभी हम सभासदों के साथ बैठे हैं। अभी इसके बाद हम सब लोग kanpur के जो प्रमुख वरिष्ठ लोग, पूर्व विधायक विधायक, मंत्री और पूर्व अध्यक्ष, इनके साथ एक बैठक है। इसके बाद एक बैठक हमारी संचालन समिति लोकसभा और विधानसभा की और उसके पश्चात हमारा जो है ब्रिक ऑनर्स एसोसिएशन के साथ एक बैठक गंजेस क्लब में है। इन सब बैठकों का उद्देश्य लोकसभा चुनाव के अभियान को गति देना और इसके साथ साथ अधिक से अधिक मतदान करने में हम कैसे सफल हों, इन सब बातों पर विचार और दिशा निर्देश के लिए आदरणीय पंकज जी आज हम सब लोगों के बीच में उपस्थित।